परमाणु क्रमांक Z, ये द्रव्य की मूलगामी विशेषता है। परमाणु क्रमांक Z बराबर प्रोटॉन की संख्या बराबर इलेक्ट्रॉन की संख्या। परमाणु क्रमांक की व्याख्या हम परमाणु के इलेक्ट्रॉन अथवा प्रोटॉन की संख्या ऐसे कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉन की संख्या के कारण परमाणु विद्युतीय आवेश में उदासीन होता है। अब हम परमाणु वस्तुमानांक ए क्या है इसे देखेंगे। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान प्रोटॉन व न्यूट्रॉन के वस्तुमान से 1800 गुना कम होता है। परमाणु का वस्तुमान मुख्यतः नाभिक में मौजूद प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के कारण होता है। इलेक्ट्रॉन का वस्तुमान इतना कम होता है कि परमाणु के द्रव्यमान का गणित करते समय उसे अनदेखा किया जाता है, ध्यान में भी नहीं लिया जाता। तो परमाणु वस्तुमानांक ए परमाणु के नाभिक के प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या होती है। तो ए ऋण जेड ये गणित करने पर हम उस परमाणु की नाभि में न्यूट्रॉन की संख्या पाते हैं। तत्व के परमाणु में कवच के अनुसार इलेक्ट्रॉनों के वितरण को तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक संरूपण कहते हैं। सबसे बाहरी कवच में धारण किए जाने वाले सर्वाधिक इलेक्ट्रॉन की संख्या आठ है। कवच क्रमांक दो से शुरू हो तो यदि पहला कवच सबसे बाहरी है तो उसमें महत्तम दो इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। उदाहरणार्थ हाइड्रोजन H और हीलियम He, ये नियम लगाकर हम परमाणु में मौजूद इलेक्ट्रॉनिक संरूपण और इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन की संख्या तय कर सकते हैं। परमाणु क्रमांक एक से 20, तालिका क्रमांक तीन, Z बराबर एक से 20 वाले तत्वों के लिए वितरण। एक एच एक जहां A बराबर एक, Z बराबर एक, न्यूट्रॉन की संख्या शून्य, प्रोटॉन की संख्या Z बराबर एक, इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर Z बराबर एक। दो एच ई चार जहां A बराबर चार, Z बराबर दो, न्यूट्रॉन की संख्या चार ऋण दो बराबर दो, प्रोटॉन की संख्या बराबर Z बराबर दो, इलेक्ट्रॉन की संख्या Z बराबर दो।
तीन एल आई सात, जहाँ ए बराबर सात, जेड बराबर तीन, न्यूट्रॉन की संख्या सात ऋण तीन बराबर चार, प्रोटॉन की संख्या बराबर Z बराबर तीन, इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर Z बराबर तीन। चार बी ई नौ, जहाँ ए बराबर नौ, Z बराबर चार, न्यूट्रॉन की संख्या नौ ऋण चार बराबर पाँच, प्रोटॉन की संख्या Z बराबर चार, इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर Z बराबर चार। पाँच बी ग्यारह, जहाँ ए बराबर ग्यारह, Z बराबर पाँच, न्यूट्रॉन की संख्या ग्यारह ऋण पाँच बराबर छः, प्रोटॉन की संख्या बराबर Z बराबर पाँच, इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर Z बराबर पाँच। छः सी बारह, जहाँ जहाँ ए बराबर बारह, Z बराबर छः, जहाँ न्यूट्रॉन की संख्या बारह ऋण छः बराबर छः, प्रोटॉन की संख्या बराबर Z बराबर छः, इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर Z बराबर छः।
सात एन चौदह, जहाँ ए बराबर चौदह, जहाँ ए बराबर Z बराबर सात। न्यूट्रॉन की संख्या चौदह ऋण सात बराबर सात, प्रोटॉन की संख्या सात, इलेक्ट्रॉन की संख्या सात। आठ ओ सोलह, जहाँ ए बराबर ए बराबर सोलह, Z बराबर आठ, न्यूट्रॉन की संख्या सोलह ऋण आठ बराबर आठ, प्रोटॉन की संख्या बराबर Z बराबर आठ, इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर Z बराबर आठ।
नौ एफ उन्नीस, जहां ए बराबर उन्नीस, जेड बराबर नौ। न्यूट्रॉन की संख्या उन्नीस ऋण नौ बराबर दस, प्रोटॉन की संख्या बराबर Z बराबर नौ, इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर Z बराबर नौ। तालिका क्रमांक चार, दो एच ई चार, इसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या दो, इलेक्ट्रॉन का वितरण दो। रूप में तत्व दस एन ई बीस, इलेक्ट्रॉन की संख्या दस, इलेक्ट्रॉन का वितरण दो आठ। रूप में तत्व अठारह ए आर चालीस, इलेक्ट्रॉन की संख्या अठारह, इलेक्ट्रॉन का वितरण दो आठ आठ। रूप में तत्व छत्तीस के आर चौरासी, इलेक्ट्रॉन की संख्या छत्तीस, इलेक्ट्रॉन का वितरण दो आठ अठारह आठ। रूप में तत्व चौपन एक्स ई एक सौ इकतीस, इलेक्ट्रॉन की संख्या चौपन, इलेक्ट्रॉन का वितरण दो आठ अठारह अठारह आठ। रूप में तत्व छियासी आर एन दो सौ बाईस, इलेक्ट्रॉन की संख्या छियासी, इलेक्ट्रॉन का वितरण दो आठ अठारह बत्तीस अठारह आठ। निष्क्रिय गैसों में इलेक्ट्रॉन का विवरण, इन तत्वों को निष्क्रिय तत्व कहते हैं। इन तत्वों के इलेक्ट्रॉन वितरण देखो।
हीलियम He के अलावा बाकी के तत्वों की सबसे बाहरी कवच में आठ इलेक्ट्रॉन्स है। हीलियम उसके सबसे बाहरी कवच में दो इलेक्ट्रॉन धारण करता है, मतलब पहले कवच में द्विक और दूसरे, तीसरे, चौथे और पांचवें कवच में अष्टक। सबसे बाहरी कवच के लिए अंदर के कवच पूरे होने चाहिए। इन तत्वों के परमाणु स्थायी होते हैं क्योंकि वह द्विक अथवा अष्टक पूरा करने के लिए इलेक्ट्रॉन न लेते हैं, न देते हैं और न ही बांटते हैं। इसीलिए ये तत्व रासायनिकता के रूप में निष्क्रिय होते हैं और उनकी संयोजकता शून्य होती है। इसीलिए हम H E, N E, A R, K R, D E, R N जैसे तत्वों को निष्क्रिय तत्व कहते हैं। तो अब हम संयोजकता इलेक्ट्रॉनिक संरूपण से कैसे संबंधित है इसे देखेंगे। सबसे बाहरी कवच को संयोजकता कवच भी कहते हैं और उसमें मौजूद तत्वों को संयोजकता इलेक्ट्रॉन कहते हैं। अभी हमने देखा कि निष्क्रिय तत्वों की संयोजकता शून्य होती है क्योंकि हीलियम का द्विक और अन्य निष्क्रिय तत्वों का अष्टक पूर्ण होता है। हम तत्व की संयोजकता की परिभाषा संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या ऐसे भी कर सकते हैं। यदि यह संख्या चार या चार से कम है, जब तत्व में चार या चार से अधिक संयोजकता इलेक्ट्रॉन होते हैं, तब अष्टक पूरा करने के लिए लगने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या उस तत्व की संयोजकता होगी। Hydrogen one upon one H में ही एक इलेक्ट्रॉन होता है जो पहले कवच में होगा। द्विक के लिए पहला कवच अपूर्ण है। ये एक इलेक्ट्रॉन लेकर जिसमें संयोजकता ऋण एक होगी अथवा एक इलेक्ट्रॉन दान करके जिसमें संयोजकता धन एक होगी। अब हम हाइड्रोजन के साथ यौगिक बनाने वाले तत्वों की संयोजकता देखेंगे। तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक संरूपण और संयोजकता का संबंध। यौगिक HCl में हाइड्रोजन तत्व की संयोजकता एक, हाइड्रोजन तत्व का इलेक्ट्रॉनिक संरूपण एक, संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या एक। यौगिक HCl में क्लोरीन की संयोजकता एक, तत्व का इलेक्ट्रॉनिक संरूपण दो आठ सात, संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या सात, इसलिए संयोजकता आठ ऋण सात बराबर एक। नियॉन में तत्व की संयोजकता शून्य, तत्व का इलेक्ट्रॉनिक संरूपण दो आठ, संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या आठ, इसलिए संयोजकता आठ ऋण आठ बराबर शून्य।
यौगिक HF में तत्व फ्लोरीन की संयोजकता एक, तत्व का इलेक्ट्रॉनिक संरूपण दो सात, संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या सात, इसलिए संयोजकता आठ ऋण सात बराबर एक। यौगिक NaH में सोडियम तत्व की संयोजकता एक, तत्व का इलेक्ट्रॉनिक संरूपण दो आठ एक, संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या एक, यौगिक MgCl2 में मैग्नीशियम तत्व की संयोजकता दो, तत्व का इलेक्ट्रॉनिक संरूपण दो आठ दो, संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या दो। यौगिक CH4 में कार्बन तत्व की संयोजकता चार, तत्व का इलेक्ट्रॉनिक संरूपण दो चार, संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या चार, इसलिए संयोजकता आठ ऋण चार बराबर चार। यौगिक का आणविक समीकरण AlCl3 में एल्यूमिनियम तत्व की संयोजकता तीन, तत्व का इलेक्ट्रॉनिक संरूपण दो आठ तीन, संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या तीन। क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक संरूपण दो आठ सात है। क्लोरीन से हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन लिया गया है, जिससे उसका इलेक्ट्रॉनिक संरूपण दो आठ आठ हुआ है। इसीलिए जब HCl यौगिक तैयार होता है तब हाइड्रोजन के आयन पर धन आवेश होता है, जबकि NaH में Na का इलेक्ट्रॉनिक संरूपण है 281, 281। Na बहुत खुशी के साथ संयोजकता इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन को दान करता है, इसलिए सोडियम का अष्टक और हाइड्रोजन का द्विक पूर्ण होता है, इसलिए Na धन और H ऋण आयन तैयार होते हैं। मतलब जब NaH का यौगिक तैयार होता है तब हाइड्रोजन ऋण आवेश प्राप्त करता है। इसलिए यदि संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या चार या चार से कम है तो वह उस तत्व की संयोजकता होगी। यदि संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या चार से अधिक है तो संयोजकता उस तत्व के लिए आठ ऋण एक्स होगी। सारांश, इस वीडियो में हमने हमने परमाणु क्रमांक Z व परमाणु वस्तुमानांक A के बारे में भी सीखा। प्रत्येक कवच में टू एन टू, दो एन दो इस सूत्र से प्राप्त संख्या के बराबर इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, जहां n बराबर कक्षा क्रमांक। यदि संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या चार या चार से कम है तो वह उस तत्व की संयोजकता होगी। यदि संयोजकता इलेक्ट्रॉन की संख्या चार से अधिक है तो संयोजकता उस तत्व के लिए आठ ऋण एक्स होगी। AL की संयोजकता क्या होगी ये भी लिखो।